दोस्तों, अगर आप लोगों का भी सहारा इंडिया परिवार में पैसा फंसा हुआ था और आप लोगों ने ऑनलाइन ही फॉर्म को फिलअप भी कर दिया है तो यहाँ पर सहारा इंडिया का पैसा कुछ लोगों को मिलना स्टार्ट हो चुका है। और आप यहाँ पर देख सकते हो, अमित शाह जी ने ट्वीट करके भी बता दिया है कि सहारा वालों का यहाँ पर कुछ लोगों का पैसा मिलना स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आपने अभी तक sahara india refund portal पर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है और आपने इस वाले फॉर्म को फिलअप नहीं किया है तो अभी भी आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हो और अभी फिलहाल इसकी कोई भी लास्ट डेट नहीं आई है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, जिन लोगों ने फॉर्म को फिलअप नहीं किया है कि किस तरह से उन लोगों को बिना गलती किए हुए बिल्कुल फाइनल फॉर्म को सबमिट करना है और किस तरह से उन लोगों को क्लेम के लिए अप्लाई करना है। बहुत से लोग यहाँ पर इस फॉर्म को फिलअप करने में कुछ मिस्टेक कर देते हैं, गलतियां कर देते हैं, जिनकी वजह से उनका जो पैसा है वह रिफंड नहीं मिल पाएगा। तो अगर आप लोग इस वीडियो को एक बार कंप्लीट देख लेते हैं, इसके बाद आप लोगों को किसी और वीडियो को देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आप लोगों को आसानी से सहारा इंडिया का पैसा रिफंड मिल जाएगा। और साथ ही आप लोगों को ये भी बताऊंगा जो आपका फॉर्म होता है उस पर किस तरह से फोटो चिपकाना है, किस तरह से आपको साइन करने हैं और किस तरह से आप लोगों को उस वाले फॉर्म को अपलोड करना है। और जिन भी लोगों के पास दो या दो से अधिक बॉन्ड्स हैं उन लोगों को किस तरह से बॉन्ड्स की इंफॉर्मेशन पोर्टल पर अपलोड करनी है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट ही इस वाले पोर्टल पर आ जाएंगे। और ये पोर्टल खास तौर से जिन भी लोगों का सहारा इंडिया परिवार में पैसा फंसा हुआ है उन लोगों के लिए बनाया गया है। यहाँ पर आप इस पोर्टल का नाम देख सकते हैं, केंद्रीय पंजीयक sahara refund portal. अब यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है, काफ़ी सारे ऊपर के साइड में आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले जमाकर्ता पंजीकरण करना पड़ेगा। अगर आप इसमें फर्स्ट टाइम लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पर जमाकर्ता पंजीकरण वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट एंटर कर देने हैं और इसके बाद यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर करना है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप यहाँ से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं। आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट और मोबाइल नंबर डालने के बाद ओटीपी प्राप्त करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन पर जो भी ओटीपी आया है उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद ओटीपी सत्यापित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर जमा करता लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब दोबारा से आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट एंटर करने हैं। इसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल करना है और ओटीपी प्राप्त करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोबारा से आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो भी मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है। और ओटीपी फिल करने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है आधार डेटा का उपयोग करने के लिए जमाकर्ता की सहमति। तो यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे और यहाँ पर पूरा फॉर्म जो है वो हिंदी में दिया गया है, आप लोग अच्छे से रीड कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर आपको एक बार कंसेंट देना है कुछ इस तरह से, और इसके बाद मैं सहमत हूँ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अगला, आपको इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर व्यक्तिगत विवरण को फिलअप करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अभी तक आपने अपने आधार कार्ड के लास्ट के 4 डिजिट को एंटर किया था, लेकिन अब आपको यहाँ पर अपना कंप्लीट यानी कि पूरा आधार नंबर एंटर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ओटीपी प्राप्त करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। आधार नंबर और ओटीपी वाले ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद देखिए आपका ओटीपी यहाँ पर सत्यापित हो चुका है और यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे। अब यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, जैसे कि यहाँ पर आपका सबसे पहले नाम लिख के आ जाएगा, आपके आधार कार्ड के हिसाब से ले लिया जाएगा। इसके बाद आपकी यहाँ पर जन्मतिथि आ जाएगी, यहाँ पर आपके पिता का नाम और इसके बाद यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी बैंक लिंक है उसका नाम आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जो भी बैंक का नाम आ रहा है ये आपके आधार एनपीसीआई से जो भी बैंक लिंक है तो वही बैंक का नाम यहाँ पर आ रहा है। अगर आपको नहीं पता है कि ये बैंक का नाम हम किस तरह से चेक करेंगे तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो यहाँ पर जो भी बैंक आपको देखने को मिल रही है, आपका जो भी सहारा का रिफंड का पैसा है वह आपके इसी वाले बैंक में ट्रांसफ़र किया जाएगा। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ईमेल। तो अगर आपके पास कोई भी ईमेल आईडी है तो यहाँ पर आप लोग डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो इसे आपको ऐसे ही खाली छोड़ देना है। और ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर ईमेल सहेजे वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है, तो आपकी ईमेल आईडी भी यहाँ पर लिंक हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आना है और आपको यहाँ पर अगला वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही अगला वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आता है मैन पार्ट यानी कि दावा विवरण। ये वाला पार्ट आपको बहुत ही ध्यान से फिलअप करना है और बहुत ही ध्यान से आप लोगों को इस इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है। अगर इसमें आप कोई भी मिस्टेक कर देते हैं तो आपका जो भी सहारा का पैसा है उसे आने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती है। सबसे पहले यहाँ पर सोसाइटी का नाम हमें सिलेक्ट करना है तो क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो 4 सोसाइटी के नाम आ रहे हैं। अब आपको जो भी एजेंट द्वारा रसीद वगैरह दी गई होगी तो उस रसीद पर यह सोसाइटी का नाम पड़ा हुआ रहता है। अभी मैं आप लोगों को सहारा इंडिया की जो भी रसीद है वो भी दिखाऊंगा और साथ ही उसके ऊपर जो सोसाइटी का नाम पड़ा हुआ होता है वो भी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं। तो उस बॉन्ड पेपर से आप लोगों को सबसे पहले सोसाइटी का नाम सिलेक्ट कर लेना है।
तो अभी आप लोग देख सकते हो ये हमारे पास एक सहारा इंडिया का बॉन्ड है और इस बॉन्ड पर सबसे ऊपर के साइड में आपको देखने को मिल जाएगा सोसाइटी का नाम। यहाँ पर इसमें सोसाइटी जो दी गई है उसका नाम है Saharian universal multipurpose society limited. तो इसी वाली सोसाइटी को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। ऊपर की साइड में आप लोग देख सकते हो ये तीसरे नंबर पर सोसाइटी का नाम दिया गया है। यहाँ से हमने सोसाइटी को सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद अब यहाँ पर सदस्यता संख्या यानी कि मेंबरशिप नंबर, अब ये मेंबरशिप नंबर भी आप लोगों को बॉन्ड पर ही देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये है रिसिप्ट नंबर और इसके बाद यहाँ पर है मेंबरशिप नंबर। तो ये आप लोगों को वहाँ पर मेंबरशिप नंबर एंटर कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर खाता संख्या एंटर करना है। काफ़ी लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है कि उनके बॉन्ड पेपर पर खाता संख्या नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन में उन लोगों को क्या करना है। दोस्तों किसी किसी के बॉन्ड पेपर पर खाता संख्या बिल्कुल ही नहीं दी गई है, लेकिन किसी के बॉन्ड पेपर पर जो खाता संख्या है उसको कंट्रोल नंबर के नाम से भी दिया गया है। जैसे कि मैं आप लोगों को यहाँ पर इस वाले बॉन्ड पर दिखा देता हूँ। इसमें आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंट्रोल नंबर। तो यहाँ पर आपका जो कंट्रोल नंबर है इसी को आप लोगों को खाता संख्या में एंटर कर देना है, तो आप लोगों का ये खाता संख्या हो जाएगा। और बाकी और भी जो बॉन्ड्स हैं उनमें डायरेक्ट ही अकाउंट नंबर लिखा हुआ है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। एक ये बॉन्ड है हमारे पास, इसमें पूरा अकाउंट नंबर दिया गया है, तो आप लोग यहीं से इस वाले अकाउंट नंबर को वहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ बॉन्ड्स ऐसे भी हैं जहां पर बिल्कुल ही खाता संख्या नहीं दिया गया है, तो ऐसे सिचुएशन में आप लोगों को अपने एजेंट से कांटेक्ट करना पड़ेगा, then इसके बाद ही आप लोगों को वहां पर अकाउंट नंबर को फिलअप करना है। अब इसके बाद यहाँ पर चौथा ऑप्शन आता है रसीद संख्या। रसीद संख्या मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ये कहाँ पर दी गई रहती है। तो ये है हमारे पास अभी बॉन्ड पेपर और इसके बाद यहाँ पर ऊपर के साइड में सबसे आपको देखने को मिल जाएगा रिसिप्ट नंबर। तो ये है आप लोगों की रसीद संख्या, तो इस रसीद संख्या को यहाँ पर आपको फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर प्रमाण पत्र और पासबुक नंबर ये भी आप लोगों के बॉन्ड पेपर पर ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर खाता खोलने की तिथि और जमा योगदान राशि डिपॉजिटेड अमाउंट, यानी कि आपने कितना अमाउंट इसमें डिपॉजिट किया है उस अमाउंट को यहाँ पर फिलअप करना है। सभी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर बॉन्ड पेपर पर देखने को मिल जाएगी और अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है तो आपको अपने जो भी एजेंट है उससे कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। तो इस बॉन्ड पेपर से देख देख करके आपको अच्छी तरह से यहाँ पर सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है। और इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर कि क्या आपको कोई भी आंशिक भुगतान प्राप्त हुआ है अभी तक या फिर नहीं हुआ है। मान लेते हैं आपको कोई भी आंशिक भुगतान प्राप्त हुआ तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देनी है कि कितना अमाउंट आपको प्राप्त हुआ है। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आपने सोसाइटी से ऋण लिया है या फिर नहीं। अगर आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपसे लोन अमाउंट पूछा जाएगा कि कितना आपने ऋण लिया है और यहाँ पर चुकाया यानी कि कितना आप लोगों ने यहाँ पर चुका दिया है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जमा प्रमाण पत्र को अपलोड करने का ऑप्शन आ रहा है। जमा प्रमाण पत्र में अब आपको क्या-क्या अपलोड करना है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जमा प्रमाण पत्र में आप लोगों को इस वाले बॉन्ड की एक पूरी फ़ोटो ले लेनी है और इसके बाद आपको अपलोड करना है। अब जिनके पास यहाँ पर मल्टीपल बॉन्ड्स हैं, यानी कि दो, तीन या फिर चार, तो उन लोगों को एक साथ ही चारों बॉन्ड को अपलोड नहीं करना है, बल्कि क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक बॉन्ड की फ़ोटो ले लेनी है और यहाँ पर उसी बॉन्ड की सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है और, और इसके बाद आपको यहाँ पर चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और अपनी गैलरी से उस वाले बॉन्ड को यहाँ पर अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद आपको क्या करना है, दावा जोड़े वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उस बॉन्ड से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वह इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे कि उस बॉन्ड का सोसाइटी का नाम, सदस्यता संख्या और भी जो कुछ इन्फॉर्मेशन है वह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक बॉन्ड आपका यहाँ पर जुड़ जाएगा। इसके बाद आपको इसी तरह से दूसरे बॉन्ड की भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर फिलअप करनी है। जैसे कि सबसे पहले आपको यहाँ पर सोसाइटी का नाम फिल करना है, तो ज़रूरी नहीं है उनमें कि सोसाइटी एक ही हो, अलग-अलग सोसाइटी भी हो सकती है, इसलिए आपको दोबारा से सोसाइटी का नाम यहाँ पर सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको दूसरे वाले बॉन्ड की यहाँ पर सदस्यता संख्या फिल करनी है। इसके बाद अकाउंट नंबर, रसीद संख्या, पासबुक और इसके बाद यहाँ पर खाता खोलने की तिथि वगैरह, यानी कि सभी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दोबारा से फिलअप करनी है दूसरे बॉन्ड की। और इसके बाद आपको क्या करना है, दूसरे वाले बॉन्ड को अब यहाँ पर अपलोड करना है। चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, दूसरे वाले बॉन्ड को सिलेक्ट करेंगे और अपलोड करने के बाद दावा जोड़े वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके जस्ट नीचे ही आपको यहाँ पर दूसरे बॉन्ड की भी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर किस तरह से बॉन्ड्स की इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी वो मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जितने भी बॉन्ड्स आप यहाँ पर दावा जोड़े वाले ऑप्शन पर क्लिक करते जाएंगे तो उसी प्रकार से आपके जितने भी बॉन्ड्स हैं वो कुछ इस तरह से यहाँ पर अपलोड होते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए एक व्यक्ति के पास पांच बॉन्ड्स है तो पांचों बॉन्ड्स यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं। और इसके बाद यहाँ पर देखिए सोसाइटी का नाम भी इसमें चेंज है, पहले बॉन्ड में कुछ अलग सोसाइटी है, दूसरे में अलग है। तो इसी तरह से आप लोगों को एक एक करके बॉन्ड को यहाँ पर अपलोड करना है और दावा जोड़े वाले ऑप्शन पर क्लिक करते रहना है। और अगर आपका कोई भी मिस्टेक से गलत बॉन्ड अपलोड हो जाता है तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है एडिट का, आप एडिट भी कर सकते हो उसकी इन्फॉर्मेशन को और डिलीट भी कर सकते हो। और यहाँ पर जब आपके सभी बॉन्ड्स अपलोड हो जाएंगे इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अगला, आपको अगला वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है अगर आपके पास जितने भी बॉन्ड हैं वो आपको अभी ही अपलोड करने हैं और ऐसा नहीं होगा अगर आपने एक ही बॉन्ड अपलोड किया और आपके पास दो या फिर तीन बॉन्ड थे और आपने एक बॉन्ड अपलोड करके फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया, उसके बाद सोचो कि हम दोबारा से फॉर्म को फिलअप कर दें और दूसरे बॉन्ड को और दूसरे बॉन्ड को अपलोड कर दें, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। इसलिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन केवल एक ही बार होगा और एक ही बार में आप लोगों को जितने भी बॉन्ड्स हैं सभी को आपको अपलोड करना पड़ेगा।
अगला वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर एक फॉर्म देखने को मिल रहा होगा, इस फॉर्म को आपको डाउनलोड करना है। तो फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, नीचे की साइड में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, फॉर्म डाउनलोड करें। तो इसी वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये पूरा फॉर्म आपके मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। फॉर्म डाउनलोड होने के बाद ये फॉर्म आपको किस तरह से दिखेगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जब आप फॉर्म को डाउनलोड कर लें इसके बाद आपको इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेना है। किसी भी फोटोकॉपी शॉप पर जाकर प्रिंट आउट इसका निकलवाएंगे। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद आपको यहाँ पर एक फ़ोटो लगा देना है, अपना फ़ोटो लगाना है, यानी कि जिसके भी नाम से आप ये फॉर्म भर रहे हैं, जिसका भी रिफंड के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, उसका फ़ोटो यहाँ पर लगा देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर इस फ़ोटो के ऊपर ही क्रॉस में सिग्नेचर करने हैं कुछ इस टाइप से। सिग्नेचर करने के बाद अब आपको यहाँ पर एड्रेस फिलअप कर देना है। एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पर आपको बैंक का नाम फिल कर देना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपकी जो डेट है वो पहले से ही लिखी हुई रहेगी। यहाँ पर आपको सिग्नेचर ऑफ डिपॉजिटर यानी कि जमाकर्ता के सिग्नेचर करने हैं और यहाँ पर जमाकर्ता का नाम टाइप करना है। और इसके बाद यहाँ पर प्लेस और मोबाइल नंबर, प्लेस में आप अपने विलेज का भी नाम डाल सकते हैं और आप अपनी सिटी का भी नाम डाल सकते हैं, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो इतना फॉर्म आपको कंप्लीट कर लेना है। फॉर्म कंप्लीट करने के बाद अब आपको इस फॉर्म को अपलोड करना पड़ेगा। और साथ ही अगर आपकी जो राशि है वह पचास हज़ार रुपये से अधिक है तो आपको पैन कार्ड को भी अपलोड करना पड़ेगा। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये लास्ट स्टेप रह गया है। तो इसमें आपको सबसे पहले यहाँ पर दावा आवेदन प्रपत्र को अपलोड करना है, ठीक है। ये वाला जो फॉर्म है इसे आप लोगों को यहाँ पर अपलोड करना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, पैन कार्ड नंबर को यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर पैन कॉपी अपलोड करें। पैन कार्ड की आपको एक फ़ोटो खींच लेनी है। फ़ोटो खींचने के बाद आपको चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, अपलोड करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके ये दोनों ही डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो दस्तावेज सफलतापूर्वक अपलोड किए गए, अगले चरण पर जाएं। तो नीचे की साइड में आएंगे और अगला का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो अगला वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप अगला वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फिर आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर देखिए लिख के आ जाएगा, धन्यवाद, हम आपके दावा की प्राप्ति स्वीकार करते हैं और आपका दावा अनुरोध संख्या, यहाँ पर आपको एक रिसिप्ट नंबर मिल जाएगा और जिसे आप लोगों को भविष्य के संदर्भ के लिए नोट करके रख लेना है। बस आप लोगों को इतना ही स्टेप कंप्लीट करना है और आपका जो भी कंप्लीट फॉर्म है वह सबमिट हो जाएगा और इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है।
तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को रजिस्ट्रेशन से लेकर के कंप्लीट लास्ट तक जो आपका अनुरोध संख्या मिलता है वहाँ तक का प्रोसेस बता दिया है बिल्कुल बारीकी से। और उम्मीद करता हूँ अब आप लोगों के जितने भी डाउट्स होंगे सभी क्लियर हो गए होंगे। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन या फिर आपका कोई भी सवाल रह जाता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।